नमस्ते बच्चों, ग्रेड चार की Hindi कक्षा में आपका स्वागत है।
चलिए शुरू करते हैं।
आशा है कि आप सभी लोग स्वस्थ हैं। हमारा पाठ है सब्जी बाजार। आज हमारे उद्देश्य हैं अनुच्छेद पठन तथा समझाना, बहुविकल्प कराना, सामान्य भूतकाल पर अभ्यास कार्य कराना। बच्चों, अब पुस्तक खोलिए और पृष्ठ चौरासी पर जाइए। आज हम इस अनुच्छेद को एक साथ पढ़ेंगे, फिर मैं आपको एक एक वाक्य समझाऊंगी। चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, यह अनुच्छेद पृष्ठ पचासी पर है। मेरे साथ पढ़िए। एक सब्जी वाला गोभियां और फूल गोभियां बेच रहा था। नाना जी ने सब्जी वाले से पूछा,
फूल गोभी कितने की है?
सब्जी वाले ने कहा,
पचास रुपए।
नाना जी बोले।
महंगी है।
सब्जी वाले ने कहा,
इससे सस्ते दाम में कहीं नहीं मिलेगी।
नाना जी ने फूल गोभी खरीदी। उन्होंने सौ रुपये का नोट सब्जी वाले को दिया। सब्जी वाले ने बाकी पैसे लौटाए और धन्यवाद दिया। अब मैं आपको एक एक वाक्य समझाऊंगी। एक सब्जी वाला गोभियां और फूल गोभियां बेच रहा था। आपको याद है बच्चों, गोभियां और फूल गोभियां कैसी दिखती हैं? देखिए यहाँ पर गोभियां हैं और यहाँ फूल गोभियां। यहाँ सब्जी वाला है। माँ घर पर इन सब्जियों की तकारी बनाती होंगी। आपको अवश्य खाना चाहिए।
नाना जी ने सब्ज़ी वाले से पूछा। यहाँ पर नाना जी हैं, वे कुछ पूछेंगे। देखिए यहाँ पर फूल गोभी कितने की है? नाना जी सब्ज़ी वाले से फूल गोभियों का दाम का मूल्य पूछ रहे हैं। बच्चों, अब सब्ज़ी वाला उत्तर देगा। सब्ज़ी वाले ने कहा,
पचास रुपए।
नाना जी बोले, अब नाना जी उत्तर देंगे।
महँगी है।
अब सब्ज़ी वाला फिर से उत्तर देगा। सब्ज़ी वाले ने कहा,
इससे सस्ते दाम में कहीं नहीं मिलेगी।
नाना जी ने फूल गोभी खरीदी। नाना जी ने कहा था, बच्चों, फूल गोभी महँगी है, लेकिन उन्होंने फूल गोभी खरीद ली। उन्होंने सौ रुपए का नोट सब्ज़ी वाले को दिया। बच्चों, खरीदने के बाद हमें पैसे चुकाने चाहिए। यहाँ पर नाना जी ने सब्ज़ी वाले को सौ रुपए का नोट दिया है, क्योंकि उन्होंने फूल गोभी खरीदी। सब्ज़ी वाले ने बाकी पैसे लौटाए और धन्यवाद दिया। बच्चों, नाना जी ने कितने पैसे दिए थे? सौ रुपए। उन्होंने सौ रुपए का नोट सब्ज़ी वाले को दिया था। सब्ज़ी वाले ने क्या किया? सब्ज़ी वाले ने पचास रुपए का नोट लौटाया, पचास रुपए लौटाए, क्योंकि फूल गोभी का दाम पचास रुपए ही था। इसीलिए उन्होंने बाकी पैसे लौटाए। अब हम कार्य की ओर बढ़ेंगे, हम बहुविकल्प करेंगे। बच्चों, पृष्ठ छियासी पर जाइए, हम नंबर एक अ पर काम करेंगे। यहाँ पर तीन प्रश्न हैं और पृष्ठ सतासी पर एक और प्रश्न है। पहले हम निर्देश पढ़ेंगे। नंबर एक अ, इन प्रश्नों के सही उत्तर चुनकर लिखिए। नंबर एक, बच्चे किसके साथ बाज़ार गए? क, सब्ज़ी वाले के साथ। ख, नाना जी के साथ। ग, मजदूर के साथ।
नंबर दो, कौन सिर पर टोकरी लिए जल्दी जल्दी जा रहा था? क, नाना जी, ख, ग्राहक या फिर ग, मजदूर। नंबर तीन, फूल गोभी कितने में बिक रही थी? क, पचास रुपए में, ख, तीस रुपए में या फिर ग, सौ रुपए में। अंतिम प्रश्न, बच्चों ने क्या चुनने में नाना जी की सहायता की? क, लंबे लंबे बैंगन, ख, गोल गोल टमाटर, ग, बड़ी बड़ी गोभियाँ। बच्चों, आप प्रश्नों के उत्तर चुनिए। मैं आपको कुछ समय देती हूँ, फिर हम एक साथ सुधारेंगे। चलिए हम सुधारेंगे। पहला प्रश्न, बच्चे किसके साथ बाजार गए? क, सब्जी वाले के साथ, ख, नाना जी के साथ, ग, मजदूर के साथ। बच्चों, आसानी के लिए मैंने पाठ का अंश यहाँ पर लगाया है। चलिए हम उत्तर खोजते हैं। शनिवार का दिन था। सुधा और विहान अपने नाना जी के साथ पैदल बाजार गए। बच्चों, यहीं पर हमारा उत्तर है, नाना जी के साथ। हमारा उत्तर होगा ख, नाना जी के साथ। दूसरा प्रश्न, कौन सिर पर टोकरी लिए जल्दी जल्दी जा रहा था? क, नाना जी, ख, ग्राहक या फिर ग, मजदूर। बच्चों, आसानी के लिए मैंने पाठ का वह अंश यहाँ भी डाला है। हम यहाँ तक पहुँचे थे, यहीं से आगे बढ़ेंगे। बाजार के पास मोटरें और लॉरियां कतार में खड़ी थीं। मजदूर बोरियां उतार रहे थे। कुछ मजदूर सब्जियों से भरी टोकरियां लाद रहे थे। अन्य मजदूर सिर पर टोकरी लेकर बाजार में जल्दी जल्दी जा रहे थे।
क्या हमें उत्तर मिला? हाँ बच्चों, यहीं पर हमारा उत्तर है। मजदूर, हमारा उत्तर होगा ग, मजदूर। तीसरा प्रश्न, फूल गोभी कितने में बिक रही थी? क, पचास रुपए में, ख, तीस रुपए में या फिर ग, सौ रुपए में। यहाँ पर पाठ का वह अंश है। नाना जी ने सब्जी वाले से पूछा, फूल गोभी कितने की है? सब्जी वाले ने कहा, पचास रुपए। क्या हमें उत्तर मिला? हाँ बच्चों, हमारा उत्तर है पचास रुपए। क, पचास रुपए में। चौथा प्रश्न सुधारेंगे जो पृष्ठ सतासी पर है। बच्चों ने क्या चुनने में नाना जी की सहायता की? क, लंबे लंबे बैंगन, ख, गोल गोल टमाटर, ग, बड़ी बड़ी गोभियाँ। बच्चों, यहाँ पर पाठ का वह अंश है। पढ़िए मेरे साथ। बच्चों ने लाल लाल और गोल गोल टमाटर चुने। क्या हमें उत्तर मिला? हाँ बच्चों, गोल गोल टमाटर। हमारा उत्तर होगा ख, गोल गोल टमाटर। बच्चों, आप कार्य को अच्छी तरह से सुधारिए, फिर हम अंतिम कार्य की ओर बढ़ेंगे। सामान्य भूतकाल में ने का प्रयोग। बच्चों, भूतकाल को हम अंग्रेजी में पास्ट टेंस कहते हैं। जब वाक्य में ने की उपस्थिति हो, तब हम क्रिया को सामान्य भूतकाल में लिखते हैं। आज हम खरीदना क्रिया का उदाहरण लेंगे। माँ ने एक केला ब्लैंक खरीदा, खरीदी खरीदी। बच्चों, ध्यान रखिए, जब वाक्य में ने का प्रयोग हुआ हो, तब हम व्यक्ति की ओर ध्यान नहीं देते हैं। हम ने के बाद वाले शब्द को ध्यान देते हैं और एक प्रश्न पूछते हैं। प्रश्न पूछना बहुत आसान है बच्चों। हम क्या के साथ क्रिया को जोड़ेंगे?
देखिए, क्या खरीदना? एक केला, ने के बाद एक केला शब्द आया है। केला कैसा शब्द है? पुल्लिंग एक वचन शब्द है। तो फिर हमारा उत्तर क्या होगा? खरीदा। माँ ने एक केला खरीदा। याद रखिए बच्चों, हमने माँ की ओर ध्यान नहीं दिया। केला पर हमारा पूरा ध्यान गया है, जो कि ने के बाद आया है। दूसरा उदाहरण देखेंगे। क्रिया है देखना। पिताजी ने नीली गाड़ी ब्लैंक। देखा, देखी, देखे। उत्तर लिखने के लिए हम एक प्रश्न पूछेंगे। क्या देखना? गाड़ी। ने के बाद गाड़ी शब्द आया है। गाड़ी कैसा शब्द है? स्त्रीलिंग एक वचन शब्द है। हमारा उत्तर क्या होगा? देखी। पिताजी ने नीली गाड़ी देखी। हमारा ध्यान पिताजी पर नहीं था, हमारा पूरा ध्यान गाड़ी पर था, जो ने के बाद आया है। बच्चों, पृष्ठ नब्बे पर जाइए, हम नंबर चार करेंगे। बच्चों, हम इस कार्य को एक साथ पढ़कर करेंगे। पहले निर्देश पढ़ेंगे, क्रिया का उचित रूप चुनकर लिखिए। चलिए शुरू करेंगे। क, सब्जी वाले ने कुम्हड़ा ब्लैंक, काटा, काटी, काटे। उत्तर लिखने के लिए हमें एक प्रश्न पूछना होगा। क्या काटना? कुम्हरा। कुम्हरा ने के बाद आया है। कुम्हरा कैसा शब्द है? पुल्लिंग एक वचन शब्द है। हमारा उत्तर क्या होगा? काटा। सब्जी वाले ने कुम्हड़ा काटा। ख, सुधा ने करेले ब्लैंक, चुना, चुनी, चुने। सही उत्तर चुनने के लिए हमें एक प्रश्न पूछना होगा। क्या चुनना? करेले। करेले कैसा शब्द है? पुल्लिंग बहुवचन शब्द है। यहाँ पर ने के बाद करेले शब्द आया है। हमारा उत्तर क्या होगा? चुने। सुधा ने करेले चुने। पढ़िए मेरे साथ। ग, पिताजी ने इमली ब्लैंक, चखा, चखी, चखे। उत्तर लिखने के लिए हमें क्या करना होगा?
प्रश्न पूछना होगा, क्या चखना? इमली। इमली कैसा शब्द है? स्त्रीलिंग एक वचन शब्द है जो ने के बाद आया है। हमारा उत्तर क्या होगा बच्चों? बोलिए, चखी। पिताजी ने इमली चखी। अंतिम वाक्य, नाना जी ने फूल गोभियां ब्लैंक खरीदा, खरीदी, खरीदे। उत्तर लिखने के लिए हमें क्या करना चाहिए बच्चों? प्रश्न पूछना चाहिए। क्या खरीदना? फूल गोभियां। फूल गोभियां कैसा शब्द है? स्त्रीलिंग बहुवचन शब्द है। जब स्त्रीलिंग बहुवचन शब्द आए तब हम ई बिंदी जोड़ते हैं। हमारा उत्तर होगा खरीदी। पिताजी ने फूल गोभियां खरीदी। बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। आप अपना कार्य अच्छी तरह से सुधारिए। नमस्ते।
धन्यवाद।